नमस्कार दोस्तों, मैं मीनाक्षी अपनी आज की इस वीडियो में लेके आई हूँ ये ladies बूटी। इंडियन जो शू साइज़ होता है, पैर का नाप है पाँच और छः नंबर के लिए बिल्कुल परफेक्ट साइज़ है ये। यह है इसका नीचे का हिस्सा और यह है ऊपर का हिस्सा इसका। बनाना बहुत ही इजी है, देखने में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, लेकिन बनाना इसको बहुत ही आसान है। ये जो बूटी है उसको बनाने के लिए मैंने ये नॉर्मल जो सिंपल वूल होती है वो ली है। ये वूल थोड़ी पतली है, तो जो आज हम ये बूटी बनाएँगे उसको हमने दस नंबर की सिलाई three point two five M M की नीडल जो है उसके साथ बनाएँगे। और अगर आपको जो साइज़ है इससे साइज़ बड़ा चाहिए तो आप जो है अपनी नीडी अपनी नीटिंग नीडल्स हैं जो उसको एक नंबर बढ़ा दीजिए। जैसे ये दस नंबर है तो उसको नौ नंबर कर दीजिए। ये है three point two five M M, तो आप इसकी बजाय three point seven five M M की नीडल्स जो है वो ले सकते हो। तो जो इसका साइज़ है इससे दो नंबर तक और बढ़ जाएगा। तो अभी जो है हम ये बूटी बनाना शुरू करते हैं। तो अभी नीचे से हम इसको जो इसको जो फंदे डालने हैं हम फंदे डालेंगे बारह फंदे। वूल को डबल करके मैं फंदे डाल रही हूँ। यहाँ हम जो है ज़्यादा वूल नहीं छोड़ेंगे, पूरी पूरी वूल वूल लेंगे जितने की हमें फंदे डालने के लिए चाहिए। तो यहाँ मैं ये जो है अभी पहले बारह फंदे डालूँगी इसके लिए। ये जो मैंने फंदे डाले हैं, ये जो जोड़ी वाले फंदे होते हैं, पेयर वाले, वो डाले हैं। तो आप अपने हिसाब से अपनी पसंद से जो है अपने फंदे डाल सकते हो, जो आपको पसंद हो। जिस तरह के फंदे आपको चाहिए आप उस तरह के फंदे जो है डाल सकते हो। बारह फंदों के साथ हम इसे शुरू करेंगे। यह दो चार छः, ये हो गया हमारे आठ फंदे, दस फंदे और ये हो गया हमारे बारह फंदे। तो बारह फंदों के साथ हम जो है अपना आ, अपनी जो बूटी है उसको शुरू करेंगे। पहली सिलाई हम पूरी की पूरी उल्टी बुनेंगे। सारे फंदे हमने बुनने हैं क्योंकि अभी फंदे डाले ही हैं, तो पहला फंदा जो है उसको भी हमने बुनना है। तो एक उल्टी सिलाई बुनने के बाद हम अपनी बुनाई के सीधी तरफ आएँगे। अगर आपके फंदे डालने के बाद आप पहले से ही सीधी तरफ हो तो इस सिलाई की ज़रूरत नहीं है, तो वहीं से हम अपनी जो है बूटी की बुनाई शुरू करेंगे। तो पहली सिलाई पूरी मैं उल्टी बुनूंगी।
एक सिलाई बुनने के बाद हम अपनी बुनाई के सीधी तरफ़ आ गए हैं। अब यहाँ पे हमने दो गार्टर स्टिच रोज बुननी है, जिसके लिए हम चार सिलाई बुनेंगे। तो ये दो गार्टर स्टिच रोज जो है वो मैं उल्टी चार सिलाइयाँ बुनते हुए बनाऊँगी। पहला फंदा बिना बुने उतारा और उसके बाद सारे फंदे उल्टे बुने। हम पूरी बुनाई में पहला फंदा जो होगा हमारा, उसे हमने बिना बुने उतारना है। चाहे वो सीधी तरफ़ हो, चाहे वो उल्टी तरफ़ हो। हमने जो है पहले फंदे को बुनना नहीं है। पहला फंदा हमारा बिना बुने उतारा जाएगा। ये जो मैंने फंदे डाले हैं, आप अपने हिसाब से नॉर्मल फंदे भी डाल सकते हो, जिस तरह से आपको पसंद हो। उल्टी सिलाई में पहला फंदा बिना बुने उतारा और उसके बाद सारे फंदे उल्टे बुने। तो इस तरह से हम दो गार्टर स्टिच रोज बुनेंगे। ये है मेरी दूसरी सिलाई। दो सिलाई मैं और बुनूँगी और उसके बाद जो है मुझे दो गार्टर स्टिच रोज जो है मिल जाएँगी। दो गार्टर स्टिच रोज के लिए मैं चार सिलाई उल्टी बुनूँगी। अभी हमने दो गार्टर स्टिच रोज जो है वो बुन ली है, एक और ये दो। अब यहाँ से हम जो है अपनी बूटी का अगला हिस्सा बनाएँगे और उसमें हमने फंदे भी बढ़ाने हैं। हमारी जो ये बूटी है हमने यहाँ से शुरू की है, यहाँ से शुरू करते पहले हम इसका ये वाला हिस्सा बनाएँगे। तो उसके लिए पहला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और ये दो। ये हो गए तीन फंदे। तीन फंदों के बाद ऊन को पीछे किया। ये जो हमारे पास तीन फंदे हैं, इन तीन फंदों को हमने आगे से इकट्ठा बुनना है। तीनों फंदे आगे से इस तरह से इकट्ठे बुनेंगे। एक बार बुना, ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा, एक बार इसको, ये तीन ही फंदे हमने दोबारा बुनने हैं। यहाँ हो गए हमारे पास तीन फंदे, एक, दो और ये तीन। ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा, ये तीन फंदे फिर से बन, हम जो है इकट्ठे बुनेंगे। तो यहाँ हमारे पास हो जाएँगे पाँच फंदे। ये है हमारे पास ये एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो तीन फंदों से हमने पाँच फंदे बना लिए हैं। अब जो इस तरफ़ के तीन फंदे हैं, इन्हीं तीन फंदों के साथ जो इस तरफ़ वाले तीन फंदे हैं, इनको भी हमने इस तरह से पीछे से इकट्ठा बुनना है। एक बार ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा, यही तीन फंदे दोबारा बुने जाएँगे पीछे से ही। यहाँ पे हो गए हमारे पास तीन फंदे, एक, दो और ये तीन। ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा, एक बार फिर इन तीन फंदों को इकट्ठा बुना। तो यहाँ पे हमारे पास हो जाएँगे पाँच फंदे। तो ये हो गए एक, यहाँ पे ये है एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो यहाँ भी हमने तीन फंदों से पाँच फंदे बनाए और यहाँ भी हमने तीन फंदों से पाँच फंदे बनाए। अब ऊन को अपनी तरफ़ किया और ये साइड वाले, ये दो फंदे जो हैं इनको हमने उल्टा बुनना है। लास्ट वाला फंदा हमारा सीधा बुना जाएगा। उल्टी तरफ़ से हमने सारे फंदे उल्टे बुनने हैं। पहला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, उसके बाद हमने सारे फंदे उल्टे बुनने हैं। पूरी सिलाई हमारी उल्टी जाएगी। पिछली सिलाई में हमने यहाँ जो बीच में तीन तीन फंदे थे, उनके साथ हमने चार फंदे बनाए। ये जो तीन फंदे हैं, इनके साथ दो फंदे बनाए, नए फंदे जो हमने बनाए, और इस तरफ़ भी तीन फंदों के साथ दो फंदे हमने नए बनाए। अब इस सिलाई में हमने पहला फंदा बिना बुने उतारना है और बाकी के सारे फंदे सीधे बुनने हैं। एक सिलाई में हमने हमारी जो पिछली सिलाई थी, उसमें हमने चार फंदे बनाए थे और जो ये सिलाई हम बुन रहे हैं, इसमें हमने कोई भी नया फंदा नहीं बनाना है, पूरी सिलाई हमारी सीधी बुनी जाएगी। उल्टी सिलाई सारी उल्टी जाएगी, पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे और उसके बाद सारे फंदे हमने इसमें उल्टे बुनने हैं। उल्टी तरफ़ की सारी सिलाइयाँ हमारी उल्टी बुनी जाएँगी, इसी तरह से जिस तरह से हम ये सिलाई बुन रहे हैं। अब हम फिर आगे सीधी तरफ़, एक सीधी सिलाई में हमने ये गार्टर स्टिच डालने के बाद एक सीधी सिलाई में हमने फंदे बढ़ाए थे चार फंदे, दो फंदे यहाँ, दो फंदे यहाँ। उसके बाद अगली सीधी सिलाई में हमने जो है कोई फंदा नहीं बढ़ाया, पूरी सिलाई हमने प्लेन बुनी। यहाँ पे हम फिर जो है अपने ये जो सिलाई है इसको हम दोबारा दोहराएँगे। तो यहाँ लेकिन साइड के जो फंदे हैं उनको हमने गार्टर स्टिच पैटर्न में नहीं बुनना। यहाँ पे पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे और बाकी के फंदे हमने सीधे बुनने हैं। यहाँ पे हमने ये जो गार्टर स्टिच दो फंदे हमने गार्टर स्टिच पैटर्न में बुने थे वो नहीं बुनेंगे यहाँ पे। वो सिर्फ़ जो पहली बार हमने फंदे बढ़ाने हैं तभी बनाना है। तो यहाँ हमने ये जो हमारे पास ये बीच में यहाँ से हमें जो है नज़र आ रहा है कि ये हिस्सा इस तरफ़ का है और ये हिस्सा इस तरफ़ का है। जो इस तरफ़ का हिस्सा है इसमें से लास्ट तीन फंदे हमने इकट्ठे बुनने हैं। तो यहाँ पाँच फंदे हमने जो है पहले बुने हैं, एक दो तीन चार पाँच। अब ये हो गए हमारे पास ये तीन फंदे, ये तीन फंदे हमने इकट्ठे बुनने हैं बिल्कुल वैसे जैसे यहाँ हमने बुने थे पहली सीधी सिलाई में गार्टर स्टिच रोज बुनने के बाद। यहाँ पे अब फिर पाँच फंदे ही जो है हमने बनाने हैं तीन फंदों से। तीन फंदे एक बार बुने, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, ये तीन फंदे दोबारा बुने, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा और ये तीन फंदे इकट्ठे तीसरी बार बुने। और ये हो गए हमारे पास यहाँ पाँच फंदे। ये है एक, दो, तीन, चार और पाँच। इसी तरह से इन तीन फंदों को भी मतलब जहाँ हमने तीन फंदे इकट्ठे बुनने हैं, पाँच फंदे बनाने के लिए वो इकट्ठे ही होंगे, एक तरफ़ यहाँ और दूसरी तरफ़ यहाँ। तो ये तीन फंदे पीछे की तरफ़ से इकट्ठे बुने, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, ये तीनों फंदे दोबारा इकट्ठे बुने, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा और ये तीन फंदे दोबारा इकट्ठे बुने। और ये वाले फंदे जो हैं उनको हमने प्लेन ही बुनना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। जब हमने ये डिज़ाइन जो फंदे बढ़ाने वाली सिलाई बुननी शुरू की थी तो स्टार्टिंग में थे तीन फंदे, उसके बाद एंड में भी तीन फंदे थे। अब जब दोबारा हमने फंदे जो है बढ़ाए हैं तो इस तरफ़ हो गए हमारे पास पाँच फंदे। हर सिलाई हमारे चार फंदे बढ़ रहे हैं तो साइडों पे दो दो फंदे जो हैं वो बढ़ते जाएँगे। पहले यहाँ तीन थे, फिर पाँच हुए, फिर सात होंगे, फिर नौ, फिर ग्यारह। तो इसी तरह से हमारे जो ये फंदे हैं वो बढ़ेंगे। उल्टी सिलाई हमारी सारी उल्टी जाएगी। पहला फंदा बिना बुने उतारा और बाकी के सारे फंदे हमारे जो हैं वो उल्टे बुने जाएँगे। अब फिर एक सिलाई प्लेन बनानी है, उसके बाद फिर हमने जो है इस सिलाई को दोबारा डालना है। मतलब कि हमने ये जो फंदे बढ़ाए हैं, इसको आठ बार हमने जो है अपने फंदे बढ़ाने हैं। मतलब कि ये सिलाई हमारी आठ बार डाली जाएगी। एक और दो, ये दो सिलाई हम बार बार दोहराएँगे आठ बार। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ मैंने ये है, यहाँ से शुरू किए थे हमने अपने फंदे बढ़ाने। जो तीन फंदे इकट्ठे बुन के पाँच फंदे हमने बढ़ाए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। तो हर बार जब भी हमने ये फंदे बढ़ाने हैं, तीन फंदों से पाँच फंदे बनाने हैं, उसके बीच में एक सिलाई सीधी हमारी प्लेन बुनी जाएगी। यहाँ मैं ये दो बार तो अपने फंदे बढ़ा चुकी हूँ, ये वाली जो सिलाई है दो बार डाल चुकी हूँ, इसको मैं छह बार और डालूँगी, तब मेरी जो है ये आठ बार जो है अपनी मेरी सिलाई ये इसकी जो काउंटिंग है इस सिलाई की तो आठ कंप्लीट होंगी। तो यहाँ पे अभी दो बार मैं ये बढ़ा चुकी हूँ, छह बार मैं जो है ये इसी सिलाई को छह बार मैं और डालूँगी, ताकि मेरी जो है ये आठ बार जो मुझे फंदे बढ़ाने हैं वो मेरी जो काउंटिंग है, आठ सिलाई की काउंटिंग है, ये फंदे बढ़ाने वाली, वो कंप्लीट हो जाए। तो अभी जो है मैं इसके बाद एक सिलाई प्लेन डालूँगी, दोबारा फिर इसी सिलाई को दोहराऊँगी। मतलब कि ये दो सिलाई, पहली पैटर्न वाली जिसमें हमने फंदे बढ़ाए हैं और दूसरी प्लेन, ये दो सिलाई हमने आठ बार दोहरानी है। तो अभी इसको मैं छह बार और दोहरा के इसकी लेंथ को कंप्लीट करूँगी।
हम हमारे फंदों को सात बार बढ़ा चुके हैं, यहाँ से काउंट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। और अब हम ये जो लास्ट बार अपने फंदे बढ़ा रहे हैं, आठवीं बार। बिल्कुल वैसे ही जिस तरह से हम जो है अब तक फंदे बढ़ाते आ रहे हैं। ये हम आठवीं बार और लास्ट बार जो है फंदे बढ़ा रहे हैं। बिल्कुल वैसे ही जिस तरह से हमने अब तक बढ़ाए हैं। जो फंदे लास्ट में हम, हमारे पास ये जो बिल्कुल जहाँ पे हमारा ये डिवाइड वाला हिस्सा है, यहाँ पे है हमारे पास ये जो तीन फंदे हैं, ये तीन फंदों से हम यहाँ फंदे बढ़ाएँगे। तीन के पाँच फंदे बढ़ाएँगे हम। ये हमने दूसरी बार और ये हमारा हो गया तीसरी बार। तो यहाँ पे हमने तीन के पाँच फंदे कर लिए। इसी तरह से हमने इस तरफ़ भी पाँच वो करने हैं। तीन के पाँच फंदे। मतलब कि हर बार फंदे बढ़ाने की बजाय हमने एक सिलाई में दो बार फंदे बढ़ाए ताकि एक सिलाई में हमारे फंदे बढ़े और दूसरी सिलाई हमारी जो है वो प्लेन आए। और ये फंदे जो है सारे ये सीधे बुने जाएँगे। उल्टी तरफ़ में पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे और उसके बाद पूरी सिलाई हमारी उल्टी बुनी जाएगी। सारे फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। अब आगे बुनाई के सीधी तरफ़ पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, उसके बाद पूरी सिलाई हमने यहाँ सीधी बुननी है। सारे फंदे हम सीधे बुनेंगे। अभी हमने सीधी सिलाई पूरी बुन ली है और अब हमें उल्टी तरफ़ की सिलाई बुननी है। यहाँ पे हम अपने फंदों के तीन हिस्से करेंगे। पहले ही एक बार हम यहाँ अपने फंदे काउंट कर लेते हैं कि हमारे पास ये फंदे बढ़ाने के बाद कितने फंदे बढ़े। हम टोटल कितने फंदे हुए? हमने आठ बार चार चार फंदे बढ़ाए। यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ बार चार चार फंदे बढ़ाए तो हमारे पास टोटल फंदे हुए बत्तीस। बारह फंदे हमने तब डाले थे जब हमने ये बुनाई शुरू की थी। बत्तीस और बारह तो टोटल हमारे पास जो फंदे हुए वो हुए चौतालीस, फोर्टी फोर। तो यहाँ हमारे पास फोर्टी फोर स्टिचेस होने चाहिए। यहाँ से एक बार हम काउंट करते हैं। चौतालीस फंदे, दो दो करके मैं काउंट करूँगी। दो, चार, छ, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस, अठतीस, चालीस, बयालीस और चौतालीस, फोर्टी फोर स्टिच। अभी हम अपनी बूटी का अगला हिस्सा बुनने के लिए हमारे जो फंदे हैं उनको तीन हिस्सों में डिवाइड करेंगे। हम अपनी बुनाई के उल्टी तरफ हैं, क्योंकि हमारा जो ये बुनने वाला धागा ऊन है जो उल्टी तरफ है, यहाँ पे हम अपने हमारे जो फंदे हैं उनको डिवाइड करेंगे और यहाँ पे मैं स्टिच मार्कर लगाऊंगी अपने फंदों के तीन हिस्से जो हमें करने हैं उनको तीन हिस्से करने के लिए। तो तीन हिस्से जो हमारे होंगे उसमें अठारह फंदे इस तरफ होंगे, अठारह फंदे इस तरफ होंगे, बीच में होंगे हमारे आठ फंदे। तो यहाँ पे मैं पहले काउंट करूंगी अठारह फंदे और ये फंदे मैं दो दो करके काउंट करूंगी। यहाँ से दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह और ये अठारह। और यहाँ पे हम लगा देंगे अपना एक स्टिच मार्कर। अगर आपके पास स्टिच मार्कर ना हो तो यहाँ पे आप एक सेफ्टी पिन भी लगा सकते हो। ये है हमारे अठारह फंदों की मार्किंग। इसी तरह से हम इस तरफ से भी अठारह फंदे काउंट करेंगे। यहाँ मैं फंदे दो दो करके काउंट करूंगी। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह और ये अठारह। और अठारह फंदों के बाद यहाँ पे हम जो एक स्टिच मार्कर लगा देंगे। तो ये हमने मार्किंग कर दी अठारह अठारह फंदों की। अब देख लेते हैं बीच में हमारे पास कितने फंदे बचते हैं। ये हैं दो, चार, छः और आठ। अब यहाँ से हम जो है अपनी बूटी का अगला हिस्सा बनाएंगे। यहाँ पे अभी मैं जो हमारी ऊन यहाँ है, यहाँ से बुनते हुए मैं बीच वाले फंदों तक जाऊंगी। पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, उसके बाद हमने जो है बाकी के फंदे उल्टे बुनने हैं जहां तक हमने मार्किंग की है। ये उल्टी सिलाई है तो उल्टी सिलाई में सारे फंदे हमने उल्टे ही बुनने हैं। पहला फंदा हम बिना बुने उतार रहे हैं, वो हर सिलाई में चाहे वो सीधी हो और चाहे वो उल्टी हो। तो ये हमने जो है पहले अठारह फंदे बुनने हैं। अठारह फंदे बुनने के बाद ये जो है हमारा ये मार्कर है, मार्कर को भी हमने साथ ही जो है अपनी इस सिलाई पे ले लेना है, क्योंकि हमें फंदों की जो मार्किंग करनी है तो उस इसके लिए हम ये जो हमारा मार्कर है इस, उसको अभी अपनी मार्किंग की जगह पे ही रखेंगे। तो ये हो गया हमारा मार्कर, इसको यहीं पे रखेंगे अब हम।
अब बन, अब हमने बीच वाले आठ फंदे बुनने हैं। तो यहाँ पे ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। आठ में से हमने सात फंदे बुन लिए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। जब हमने आठवां फंदा बुनना है तो आठवें फंदे के साथ हमने एक फंदा जो है, अठारह जो दूसरी तरफ़ के अठारह फंदे हैं, उनमें से हमने एक फंदा जो है इसके साथ जोड़ के दो फंदे इकट्ठे बुनने हैं। यह है हमारा आठवां फंदा तो इसके साथ हम ये अठारह फंदों में से एक फंदा लेके ये दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे। उसके बाद यहीं से हमने अपनी सिलाई जो है उसको मोड़ लेना है बुनने के लिए, बाकी के फंदे हमने नहीं बुनने। और अब हमने जो पहला फंदा है उसे बिना बुने उतारना है। अब फिर अब बीच वाले जो हमारे फंदे हैं इनको बुनना है हम ये होंगे हमारे सात फंदे। पहला फंदा बिना बुने उतारा, बीच में सात फंदे जो हैं उनमें से हमने छह फंदे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। जो सातवां फंदा है, सातवें फंदे को हमने इन जो अठारह फंदे हैं हमारे, अठारह फंदों में से एक फंदा इसके साथ लेके दो फंदे इकट्ठे बुनने हैं। इस तरह से बीच में हमारे पास आठ फंदे ही रहेंगे। और हर बार हमने जब हम सीधी तरफ़ आएँगे तो इस तरफ़ का एक फंदा साथ में लेके लास्ट वाले फंदे के साथ दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे। और जब हम उल्टी तरफ़ आएँगे तो इधर वाले जो फंदे हैं हमारे, उनमें से एक फंदा लेके दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे। पहला फंदा हमने हर बार में जो ये आठ फंदे हैं इनमें से पहला फंदा हम हर बार चाहे वो सीधी सिलाई हो चाहे उल्टी सिलाई हो उसे बिना बुने उतारना है। इसे बिना बुने उतारा। अब फिर आठ में से छह फंदे बुनेंगे। पहला फंदा हमने बिना बुने, बुने उतार लिया, अब छह फंदे बुनेंगे। छह फंदे बुनने के बाद ये जो हमारा सातवां लास्ट वाला सातवां फंदा है, लास्ट फंदा, इसको हमने दूसरे जो हमारे इस तरफ़ के फंदे हैं जिनको हमने नहीं बुना है, हम हर बार आठ फंदे ही बुन रहे हैं, तो इन फंदों में से एक फंदा लास्ट वाले फंदे के साथ जोड़ के दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे। अब आगे हम अपनी सीधी सिलाई पे पहला फंदा बिना बुने उतारा, उसके बाद अब आठ में से छह फंदे बुनेंगे, चार, पाँच और छ और ये एक, सात। क्योंकि पहला फंदा हम बिना बुने उतार रहे हैं तो बीच में छह फंदे बुन रहे हैं। इस फंदे को, लास्ट वाले फंदे को इस सिलाई के फंदों के साथ, एक फंदे के साथ जोड़ के दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे। उल्टी तरफ़ पहला फंदा बिना बुने उतारा, बाकी के फंदे जो हैं हमने लास्ट वाले फंदे को छोड़ के, जो हमारा बिल्कुल एंड वाला फंदा है उसको छोड़ के बाकी के फंदे हमने बुन लेने हैं। ये आगे हम एंड वाले फंदे पे और ये दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे। तो इसी तरह से हमने जो है इन फंदों को बिल्कुल एंड तक बुनना है और बीच में हमारे पास आठ फंदे ही रहेंगे। तो अभी जो है मैं इनको एंड तक लेके आती हूँ इसी तरह से बुनते हुए। हर हर सीधी सिलाई हो चाहे उल्टी सिलाई हो, पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे। उसके बाद हमने जो आठ फंदे हैं, आठ में से पहला फंदा बिना बुने उतारा, बीच वाले छह फंदे बुनेंगे और जो लास्ट वाला फंदा होगा उसको बिना जिन फंदों को हमने अभी तक बिना बुने रखा है मतलब कि ये हर बार हमने नहीं इनको बुन रहे, हमने एक बार जब फंदे बढ़ाए यहाँ पे इस पैटर्न को बुना, उसके बाद इन फंदों को हमने नहीं बुना, फंदों को डिवाइड किया, बीच वाले फंदे हम बुन रहे हैं और हर सिलाई में एक फंदा जब इधर आते हैं हम तो इस सिलाई से एक फंदा इसके साथ लास्ट वाले फंदे के साथ जोड़ के दो का एक कर रहे हैं और इसी तरह से इस तरफ़ वाले जो फंदे हैं उल्टी सिलाई में जब आते हैं तो इस तरफ़ वाला एक फंदा लास्ट वाले फंदे के साथ जोड़ के दो फंदे इकट्ठे बुन रहे हैं। पहली बार इनकी मार्किंग करते हैं हम, क्योंकि पहली बार नहीं पता चलता, फंदे काउंट करने पड़ेंगे हर बार आपको। एक बार जब हम ये आठ फंदों के साथ आगे का हिस्सा बुनना शुरू करते हैं तो अपने आप पता चल जाता है कि कहाँ पे हमने जो फंदा है, दूसरी इस तरफ़ से फंदा लेके दो दो फंदे इकट्ठे बुनने हैं या कि इस तरफ़ वाली तरफ़ से लेके। तो ये हो गया हमारे दो फंदे इकट्ठे। तो इसी तरह से हम लास्ट तक ये जो फंदे हैं इनको बुनते जाएँगे, एक एक करके इस, इनको साथ में जोड़ते जाएँगे। तो अभी जो है मैं ये वाला हिस्सा जो यहाँ तक है उसको कंप्लीट करूँगी। तो अभी हमने ऑलमोस्ट जो है अपने सारे फंदे इकट्ठे कर लिए हैं, मतलब कि जितने हमने घटाने थे घटा लिए हैं। दो चार छः सात और ये हो गया हमारा आठ। अब इस तरफ़ से और ये दो फंदे। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं दो, ये छोड़ के दो, चार, छः, आठ और ये इस फंदे को भी हम हमने साथ में ले लेना है। और अब हमारे पास जो टोटल फंदे हैं वो हो गए दस, क्योंकि जो लास्ट वाले फंदे थे वो हमने नहीं घटाए, लास्ट वाले फंदे हमने छोड़ दिए। अब हमें यहाँ से जो है इसका अगला हिस्सा बनाना है। ये हो गया हमारा फ्रंट जो है, ये वाला फ्रंट का हिस्सा, ये हिस्सा और ये नीचे वाला ये वाला हिस्सा, ये कंप्लीट, यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ से हमने जो है इसका अगला हिस्सा बनाना है। इसके अगले हिस्से के लिए अब ये जो आ, हमारे पास यहाँ पे लास्ट वाले फंदे हमने नहीं घटाए, तो यहाँ अब मेरे पास सिलाई पे है टोटल दस फंदे। ये हैं दो, चार, छः, आठ और दस, तो ये हैं दस फंदे। तो यहाँ अब हमने इस तरफ से नए फंदे बनाने हैं। तो ये हमारी जो वूल है इसको हम यहीं रख लेंगे, यहीं छोड़ देंगे इसे हम। तो यहाँ से हम जो है अपने फंदे बनाएंगे। यहाँ से शुरू करते हैं। उन्नीस फंदे हमने बनाने हैं। तो ये है एक हर चेन के साथ, पहला फंदा हमने बिना बुने उतारा था, तो हर चेन से एक फंदा बनाएंगे। तो ये हो गए दो फंदे, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ये है तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह और ये उन्नीस। तो यहाँ पे हमने उन्नीस फंदे नए बना लिए हैं। अब इनको हम उल्टे बुनते हुए यहाँ तक आएंगे। यहाँ से अब हमारे पास हो गए उन्नीस फंदे, ये हैं दस फंदे हमारे पास जो थे पहले के हैं, तो टोटल हो गए उनतीस फंदे, ट्वेंटी नाइन स्टिचेस। अभी हमने बनाए हैं नाइनटीन नए स्टिचेस, तो ये हो गए टोटल ट्वेंटी नाइन स्टिचेस। पूरी अब हम यहाँ से पूरी सिलाई जो है उल्टी बना रहे हैं यहाँ से।
आठ आठ फंदों के साथ जो हमने फंदे घटाए हैं आठ फंदों के साथ दोनों तरफ़ के फंदे लेते हुए तो लास्ट वाला फंदा हमने नहीं घटाया, जिससे कि हमारे पास बीच में हो गए दस फंदे। जब हमारे पास बीच में दस फंदे रह गए तो हमने यहाँ पे एक साइड पे ये फंदे बढ़ाए और इसी तरह से अब हम दूसरी तरफ़ भी जो है नए फंदे बढ़ाएँगे, उन्नीस फंदे। यहाँ पे ये सिलाई जो है इससे हम इस तरफ़ के फंदे नहीं उठा सकते तो यहाँ पे मैं ये दूसरी सिलाई लगाऊँगी। अब इसमें चाहे आप ये वाली सिलाई यूज़ करो, चाहे जो डबल पॉइंटेड नीडल होती है, आप वो भी यूज़ कर सकते हो, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। इस तरफ़ के फंदे हम इस तरफ़ से उठाएँगे तो ये हो गया हमारा, यहाँ पे हमने 19 फंदे उठाने हैं। ये हो गया एक फंदा, दो फंदे, तीन फंदे, ये मैं उल्टे बुनते हुए फंदे उठा रही हूँ, चार फंदे। ये जो हमारी चेन है, हमने फंदे चेन से ही उठाने हैं। ये हो गए दो, चार, छ और ये यहाँ से सात फंदे हो गए ये, आठ फंदे, नौ फंदे, ये हो गए हमारे दस फंदे, ग्यारह फंदे, ये हो गए हमारे बारह फंदे, ये हैं तेरह फंदे, चौदह और ये पंद्रह फंदे, ये हैं सोलह फंदे और ये सत्रह फंदे, ये है अठारह फंदे और ये लास्ट में हो गए हमारे उन्नीस फंदे। तो दोनों तरफ़ हमने उन्नीस उन्नीस फंदे ले लिए हैं। अब हम यहाँ पे इसको जो है आगे की इसकी बुनाई शुरू करेंगे। तो यहाँ पे ये मैं जो है तीन सिलाई यूज़ कर रही हूँ क्योंकि दो सिलाई यहाँ पे है और तीसरी सिलाई मेरे हाथ में है जिससे कि मैं बुनूँगी। यहाँ हम पहला फंदा जो है उसे बिना बुने उतारेंगे और उसके बाद हमने चार फंदे उल्टे बुनने हैं।
पहला फंदा बिना बुने उतारा, उसके बाद चार फंदे उल्टे। एक, दो, तीन और ये चार। तो यहाँ पे हो गए ये पाँच फंदे। एक फंदा बिना बुने उतारा, चार फंदे उल्टे बुने। और बाकी के फंदे लास्ट पाँच फंदों तक हमने सीधे बुनने हैं। ये फंदे जो हैं हमारे सीधे बुने जाएँगे। लास्ट के पाँच फंदों तक। जो स्टार्ट के और लास्ट के पाँच फंदे हैं, ये हमारा बॉर्डर है तो इसलिए इनको हमने उल्टा उल्टा बुनना है। ये हो गए हमारे ये उन्नीस फंदे। चार से छह सिलाई बुनने के बाद आप इनको दो सिलाई के साथ ही बुन बुनना शुरू कर दोगे, तीसरी सिलाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये हो गए हमारे जो है दूसरी सिलाई के फंदे। लास्ट के पाँच फंदों तक हमने इनको जो है सीधा बुनना है। लास्ट के पाँच फंदों तक। लास्ट के पाँच फंदे हैं, उनको हमने गार्टर स्टिच पैटर्न से बुनना है। और अब जो हमारी काउंटिंग होगी, ये जो हमारी ये बुनाई होगी इसके बाद की, उसे हम जो साइडों का बॉर्डर है, जिसे हमने गार्टर स्टिच रो पैटर्न में बुनना है, उसे हम उन जो है गार्टर रोज से काउंट करेंगे, गार्टर लाइनों से काउंट करेंगे। तो यहाँ पे ये है हमारे पास पाँच फंदे, पाँच में से पहले चार फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। एक, दो, तीन और ये चार, लास्ट वाला फंदा सीधा। आप चाहो तो इसको उल्टा भी बुन सकते हो। उल्टी सिलाई, पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे और उसके बाद पूरी सिलाई हमने उल्टी बुननी है। सारे फंदे हमारे उल्टे बुने जाएँगे। इस तरह से पूरी सिलाई हमारी उल्टी जाएगी। तो अभी हमने हमारी बूटी की जो बुनाई है वो इस तरफ़ को करनी है। तो यहाँ ये जो स्टार्टिंग के पाँच फंदे हैं, ये हमारे जो होंगे इस तरह से पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, चार फंदे गार्टर स्टिच रो पैटर्न में होंगे। इसी तरह से जो लास्ट के पाँच फंदे हैं उनमें से जो है ये पाँच फंदे हमारे होंगे गार्टर स्टिच पैटर्न के, जिस तरह से हमने यहाँ बनाए हैं। ये हमारे जो फंदे हैं, ये पाँच फंदे हैं गार्टर स्टिच रो पैटर्न से, और इसी तरह से हमारे इस तरफ़ में भी जो है पाँच फंदे हैं। और ये जो है हमारी, अब हमने इस, इन रोज को काउंट करते हुए हमारी यहाँ तक की लेंथ कंप्लीट करनी है। और इसकी काउंटिंग है टोटल, अगर यहाँ से हम काउंट करते हैं तो ये है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस। तो यहाँ पे भी हम जो है ये हमारी जो गार्टर स्टिच रोज है, इससे हम काउंट करेंगे। बीस गार्टर स्टिच रोज की लेंथ को कंप्लीट करेंगे। बीच के फंदे सीधी तरफ़ से सीधे बुने जाएँगे, उल्टी तरफ़ से उल्टे बुने जाएँगे और जो ये वाले फंदे हैं, इनको हमने सीधी तरफ़ से उल्टे बुनना है। उल्टी तरफ़ की सारी सिलाइयाँ सारे फंदे तो हमारे जो है वो उल्टे ही बुने जाएँगे। तो यहाँ पे मैं 20 गार्टर स्टिच रोज की लेंथ को यहाँ से काउंट करते हुए पूरा करूँगी। चार या पाँच सिलाई बुनने के बाद ये जो हम तीन सिलाई से बुन रहे हैं तो ये जो अपने आप दो सिलाई में हमारी जो है बुनाई शुरू हो जाएगी। तो अभी हम जो है अपनी बीस, अभी मैं जो अपनी बीस गार्टर स्टिच रोज की लेंथ को कंप्लीट करूँगी। अभी हमने हमारी बीस गार्टर स्टिच रोज की लेंथ को कंप्लीट कर लिया है। हम यहाँ पे जो रो की काउंटिंग कर रहे हैं, वो साइड पे जो हमारा बॉर्डर है, जिसे हमने गार्टर स्टिच रो पैटर्न में बुना है, उसको हमने काउंट करना है। तो यहाँ से हम ये जो बीस रोज हैं, उनको काउंट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस। तो बीस गार्टर स्टिच रोज की लेंथ को हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम हमारा आ, हमारी जो बूटी है उसका ये वाला हिस्सा जो पिछला हिस्सा है इसको बनाएँगे। ये बिल्कुल वैसे बनेगा जिस तरह से हमारा ये हिस्सा बना था कि बीच में हमने फंदे रखे और साइडों से एक एक फंदा जोड़ते हुए हमने फंदे घटाए। तो यहाँ पे हमारे पास अब तक जो है ये 48 फंदे हैं 48 स्टिचेस। तो इनको तीन हिस्सों में डिवाइड करेंगे 20 फंदे इस तरफ़ 20 फंदे इस तरफ़ और बीच में आठ फंदे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं जो है अपने फंदों को डिवाइड करूँगी और उनकी मार्किंग करूँगी। तो इस तरफ़ से हम काउंट करना शुरू करते हैं। पहले मैं यहाँ दो दो करते हुए बीस फंदे काउंट करूँगी। दो, चार, छ, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह और बीस। और यहाँ पे हम जो है अपना मार्कर लगाएँगे, ये स्टिच मार्कर। तो ये हो गया हमारा बीस फंदे हमने जो है आ, हमारा एक डिवीज़न बीस फंदे हमने इस तरफ़ काउंट कर लिया। अब बीस फंदे हम इस तरफ़ काउंट करेंगे। तो यहाँ से शुरू करते हैं फंदे काउंट करना। दो, चार, छ, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह और ये बीस। तो दूसरा मार्कर हमारा यहाँ लगेगा। तो ये हो गया हमारा दूसरा डिवीज़न। तो अब हम देखते हैं कि हमारे पास बीच में कितने फंदे बचते हैं। बीच में हमारे पास आठ फंदे होने चाहिए। तो यहाँ से काउंट करते हैं हम अपने फंदे।
दो, चार, छ और आठ। अब यहाँ से हम अपना पिछला हिस्सा बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले यहाँ से बुनते हुए हम बीच में आएँगे। ये जो हमारे फंदे हैं पाँच फंदे जो है जिनको हमने गार्टर स्टिच पैटर्न में बुना है, यहाँ तक हम अपने फंदे जो हैं अभी घटाएँगे। जिस तरह से हमने ये वाले फंदे घटाए थे कि बीच में आठ फंदे रखे, एक बार इस तरफ़ से फंदा घटाया साथ में, एक बार इस तरफ़ से मतलब कि एक बार इस तरफ़ से फंदा लेके दो का एक किया और एक बार इस तरफ़ से। तो यहाँ से हम अभी शुरू करते हैं। यहाँ से बुनते हुए हम इस तरफ़ आएँगे। ये जो पाँच फंदे हैं बिल्कुल वैसे ही बुने जाएँगे जिस तरह से अब तक इनको बुनते आ रहे हैं। पहला फंदा बिना बुने उतारा, चार फंदे उल्टे बुने। ये गार्टर गार्टर स्टिच पैटर्न में बुना जाएँगे, बुने जाएँगे ये फंदे क्योंकि ये हमारा बॉर्डर है। तो अब हम जो है हमारे बीच वाले जो आठ फंदे हैं हम पहले यहाँ से बुनते हुए वहाँ पे पहुँचेंगे। ये फंदा भी हमने बुन लिया तो यहाँ से हम अपना जो मार्कर है उसको निकाल देंगे। मार्कर निकालने के बाद हमारे जो ये आठ फंदे हैं उनमें से हमने पहले जो सात फंदे हैं उनको बुनना है। तो यहाँ पे अभी जो है ये फंदे जो है हमें इस फंदे को भी बुनना पड़ेगा क्योंकि हम जो है यहाँ से अभी स्टार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ तक आने के लिए इस फंदे को हमें बुनना पड़ेगा ताकि हमारी ऊन भी आगे आए। तो यहाँ पे हमने एक फंदा बुना, ये दूसरा, ये तीसरा फंदा, ये चौथा फंदा, ये पांचवा फंदा, ये छठा फंदा और ये सातवां फंदा। तो आठवें फंदे को हमने नहीं बुनना है। आठवें फंदे को हमने दूसरे फंदे के साथ जोड़ के बुनना है, मतलब कि दो फंदे इकट्ठे बुनने हैं हमने। तो हमारा ये वाला आठवां फंदा और साथ में इस तरफ़ से जो बीस फंदे हैं उनमें से पहला फंदा, तो ये दो फंदे हम इकट्ठे बुनेंगे। तो यहाँ पे हो गए हमारे दो फंदे इकट्ठे बुने, दो का एक और एक फंदा इस तरफ़ घट गया। अब यहीं से हम वापस जो है अपनी सिलाई यहीं से उल्टी मोड़ लेंगे। तो यहाँ पे हमने जो है पहला फंदा बिना बुने उतारा। अब हमारा जो फंदा है, हमारी जो ऊन है फंदे के साथ है, तो पहला फंदा हमने बिना बुने उतारना है। उसके बाद हमने छह फंदे बुनने हैं। एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, छह फंदे हम बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो यहाँ पे ये हो गए टोटल हमारे पास सात फंदे, दो, चार, छह और सात। आठवां जो फंदा है उसको हमने जो इस तरफ़ के बीस फंदे हैं उसमें से एक फंदा इसके साथ जोड़ के दो फंदे इकट्ठे बुनेंगे। तो इस तरह से हमने जो है एक एक फंदा दोनों तरफ़ से लेते हुए अपने फंदे घटाने हैं। अब यहाँ पे पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, छह फंदे सीधे बुनेंगे, तीन, ये ये एक फंदा बिना बुने उतारा तो ये हो गए तीन फंदे, चार, पाँच और ये छह। एक बार बुनने के बाद हमें पता चल जाता है कि हमारा जो ये फंदा है इसको हमने दूसरे फंदे के साथ जोड़ के दो फंदे इकट्ठे बनाने हैं। तो ये हो गए दो फंदे इकट्ठे बुने और यहीं से हम वापस हो जाएँगे। मतलब कि पूरी सिलाई नहीं बुननी, सिर्फ़ यही आठ फंदे हमने बुनने हैं। और जो लास्ट वाला फंदा होगा हमारा, उसे हमने जो आ, हमारे फंदे अभी तक हम साथ में ये जो बिना बुने फंदे साथ में हमारे हमारी सिलाई पे हैं, इनमें से एक एक फंदा हमने जो है अपनी सिलाई पे लेते जाना है। एक एक फंदा लास्ट वाले फंदे के साथ जोड़ के दो दो फंदे इकट्ठे बुनते जाना है हमने। तो इसी तरह से हमने जो है अपना आ, ये वाला हिस्सा पूरा करना है। इसी तरह से हमने यहाँ पे बुना था कि बीच में हमने आठ फंदे रखे, हर बार जो है हर सीधी सिलाई और हर उल्टी सिलाई में एक एक फंदा हम दोनों तरफ़ से लेते गए, जो हमने बीस बीस फंदे दोनों तरफ़ रखे थे। तो यहाँ पे अब फिर आगे यहाँ हम सीधी सिलाई पे पहला फंदा बिना बुने उतारा और ये छह फंदे हमने सीधे बुने। ये हो गया हमारा छठा फंदा। सातवें फंदे को हमने जो है दूसरी तरफ़ के जो बीस फंदे हमने रखे थे उनमें से एक फंदा जोड़ के हमने दो फंदे इकट्ठे बुनने हैं। तो इसी तरह से जो है एक एक करके हमारा जो है हर सिलाई में एक एक फंदा घट रहा है। हमने जो फंदे डिवाइड किए थे, जो साइडों पे के हमारे फंदे हैं, हर सीधी सिलाई में, हर उल्टी सिलाई में एक एक फंदा लेके आखिरी फंदे के साथ जोड़ के दो फंदे हम इकट्ठे बुन रहे हैं और इसी से जो हमारे फंदे हैं वो घटते जाएँगे और ये हमारी शेप जो है आती जाएगी। ये फंदे हमने घटाने हैं, ये जो बॉर्डर के फंदे हैं तो ये हम धीरे धीरे करते हुए जो है बीच वाले जो फंदे हैं हमारे बॉर्डर के अलावा हमने बीच वाले फंदे जो है उनको बाइंड ऑफ़ कर दिया है। तो ये है हमारा ये लास्ट वाला फंदा है बॉर्डर से पहले। अब ये हमारे पास सिर्फ़ बॉर्डर के फंदे बचे हैं बाइंड ऑफ़ करने के लिए। तो यहाँ से अब हमने जो है ये वाला फंदा भी हमने बाइंड ऑफ़ कर दिया है। तो अब हमने जो है हमारे बॉर्डर के फंदे हमारे रहते हैं बाइंड ऑफ़ करने के लिए, बाकी के सारे फंदे हमने बाइंड ऑफ़ कर दिए हैं। अब हम इन फंदों को भी जो है उल्टा बुनेंगे जिस तरह से हमने ये बॉर्डर बुना है। अगर आप अपना बॉर्डर सीधे बुनते हुए आ रहे हो, ये जो गार्टर स्टिच रोज हैं इनको सीधा बुन रहे हो तो आप यहाँ से ये फंदे सीधे बुनोगे, नहीं तो यहाँ पे हम इन फंदों को उल्टा बुनेंगे। मैं जो ये हमारे बॉर्डर की जो गार्टर स्टिच रोज हैं उनको उल्टा बुन रही थी, तो यहाँ पे मैं ये सारे फंदे उल्टे बुनूँगी। तो यहाँ पे अब हम जो फंदे बाइंड ऑफ़ करेंगे बॉर्डर के, इनको उल्टा बुनते हुए बाइंड ऑफ़ करेंगे। तो यहाँ से हमने जो बॉर्डर जहाँ से हमारा बॉर्डर के फंदे जहाँ से हमने इकट्ठे बुनने हैं, घटाने हैं, वहाँ से हम ये फंदे जो हैं उल्टे बुनने शुरू कर देंगे। और जब यहाँ से फंदा हमने बिना बुने उतारना है, तब भी हमने फंदे जो है अपने फंदे को बिना बुने उतारना है तो उसको भी उल्टे में ही बिना बुने उतारना है। तभी ये जो है पूरी राउंड जो होगा हमारा वो गार्टर स्टिच रो में जो है वो दिखाई देगा। तो अब यहाँ से यहाँ से हमने शायद ये फंदा जो है हाँ नहीं कर लिया है। तो यहाँ से अब हमने इन फंदों को गार्टर स्टिच रो में ही बुनते हुए बाइंड ऑफ़ करना है। सारे फंदे जितने हमारे बॉर्डर के फंदे रहते हैं। ये भी हो गया। ये हो गया हमारी उल्टी सिलाई उल्टी तरफ़ से। और ये हमने दो फंदे इकट्ठे बुने। तो ये अब हम जो है अपना इस तरफ़ का लास्ट फंदा जो है हमारा, उसे हम बाइंड अप करेंगे। तो ये था हमारा लास्ट फंदा। अब इसी तरह से इस तरफ़ भी हमारा जो है अभी लास्ट फंदा है, उसको हमने बाइंड ऑफ़ करना है।
तो ये हो गया हमारा लास्ट फंदा। अब हमारे पास जितने फंदे बचे हैं, उनको हमने सारे के सारे फंदे जो हैं हमारे, उनको हमने बाइंड ऑफ़ कर देना है। आठ फंदे हैं, आठ के आठ फंदे हमारे यहाँ पे हमने बाइंड ऑफ़ कर देने हैं और इसी के साथ हमारी जो ये बूटी है वो बन के तैयार है। ये हो गया हमारा लास्ट फंदा और ये हमने इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा रही हूँ, ये जो लास्ट वाला फंदा, क्योंकि इसमें से मैं अपना पूरा जो मेरा ये पूरा बॉल है इसको पास करूँगी इस तरह से, क्योंकि हमें अभी वूल इसके साथ से इसको जो है काटना नहीं है, वूल को हम इसको साथ ही रखेंगे। तो अभी हमने ये जो है वूल को इसके साथ ही रखा है, इसको हमने वूल को काटा नहीं है। अब या तो आप इसको एज it is he use कर सकते हो जिस तरह से ये है, लेकिन हम इसे जो है ऊपर इसके थोड़ा सा जो है इसको फिनिश करने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे क्रोशिया से काम करेंगे। ये जो मेरी बूटी है इसमें मैंने ये क्रोशिया से हल्का सा काम किया हुआ है, तो यहाँ पे अब हम थोड़ा सा क्रोशिया वर्क करेंगे। तो उसके लिए जो है मैं क्रोशिया लूँगी, तो क्रोशिया आप अपनी वूल के हिसाब से ले सकते हो। ये जो मेरा क्रोशिया है इसका नंबर भी सेम है जो कि मेरी नीडल्स का है 3.25 mm का। तो यहाँ से अब हम ये जो है क्रोशिया से काम शुरू करेंगे। तो यहाँ से हम शुरू करेंगे। इसमें हम इसको तीन इसकी चेन डालेंगे, एक, दो और ये तीन। तीन चेन डालने के बाद ये जो हमारा जहाँ से हमने पहला फंदा जो है इसको स्टार्ट किया था, तो उसी में डाल के इसको हम ये दो का एक करेंगे। अब एक चेन यहाँ पे छोड़ के ये जो हमारे पास ये हमने पहला फंदा बिना बुने उतारा है, तो इसकी जो है ये चेन्स हैं यहाँ पे, अगर आप यहाँ से देखोगे ये है एक दो तीन, तो हमने एक चेन छोड़ के तो दूसरी चेन में हमने इसको जो है दोबारा इसे बनाना है। तो यहाँ पे इसे छोड़ के हम ये वाला हमारा जो दूसरा चेन है दूसरे चेन में डाल के अब फिर दो का एक करेंगे और इसको जो है तीन चेन बनाएँगे इसकी, एक दो और ये तीन, तीन चेन बना के इसी में फिर दोबारा एक चेन डाला और ये दो का एक किया। दो का एक करने के बाद फिर एक चेन छोड़ के दूसरी चेन में दो का एक किया और इसकी तीन चेन बनाई। जब दो का एक करेंगे, एक से तीन चेन बनाई, एक, दो और ये तीन। अब फिर इसी में इसको डाल के ये दो का एक किया। तो इस तरह से जो है हम अपनी चेन जो है बिल्कुल पूरा राउंड लगाएँगे इसका। एक चेन छोड़ के ये दूसरी चेन में एक, दो और ये तीन, और वापस इसी में से इसको पास किया और ये हो गया। तो ये जो हमारी ये जो छोटी छोटी सी कटवर्क है हम अपने जो है क्रोशिया से बनाएँगे। अगर आपको क्रोशिया नहीं आता या आप नहीं बना सकते तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हो, या आपको क्रोशिया से कुछ और तरह से इसमें जो है ऊपर बीडिंग करनी है इसकी तो आप उस हिसाब से भी कर सकते हो। तो यहाँ से अब इसको इस तरह से बनाते हुए हम जो है पूरी बूटी है जो हमारी यहाँ पे जो मैंने बना रखी है बूटी उसके पूरा जो है पूरा राउंड लेके एक तरफ से शुरू किया और पूरा उसको दूसरी तरफ तक लाते हुए इसकी जो है ये ये जो मैं कटवर्क सा है बीडिंग सी है वो कर रही हूँ। तो अभी जो है मैं इसको ये यहाँ से स्टार्ट करके इसको पूरा दूसरी तरफ पूरा राउंड जो है इस तरफ से पूरा राउंड लेके तो यहाँ पे आके इसको बंद करूँगी। तो अभी पूरा राउंड हमने जो है कंप्लीट कर लिया है। तो अब ये बिल्कुल हम इसकी जो है बैक साइड है, बैक साइड पे पहुंच गए हैं। हमने एक चेन में ये जो बीडिंग है वो बनाई है और एक चेन हमने छोड़ी है, थोड़ा सा दूर दूर करके, क्योंकि पास पास में जो है वो अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पे भी हम उसी तरह से बना रहे हैं। कंप्लीट हमने जो है पूरा राउंड कंप्लीट किया है। एक तरफ से शुरू करते हुए जो है वहीं पे वापस आके हम इसको बाइंड ऑफ करेंगे। ये जो हमारी बूटी है हमने इसमें बिल्कुल भी जो सिलने वाली सुई होती है उससे बिल्कुल भी हमने इसमें सिलाई नहीं की है। तो ये सीमलेस बूटी है। या तो हमने इसमें ये क्रोशिया का भी इस्तेमाल हमने इसको सिर्फ डेकोरेशन के लिए किया है। आप चाहो तो इसको बिना क्रोशिया के भी यूज़ कर सकते हो। बाकी की जितनी हमारी ये बूटी है हमने उसमें जो है बिल्कुल भी इसको सिला नहीं है। हमारी बूटी को हमने ऐसे ही जो है ये सीमलेस बूटी है बिना सिलने वाली। तो आप इसको जो है इसी तरह से बनाइए।
ये हो गया हमारा इसका एंड। तो यहीं से हम इसको जो है अंदर की तरफ टक कर देंगे। अगर आपको इससे बड़ा साइज़ बनाना है, ये जो साइज़ है हमारा, ये इंडियन साइज़ जो जूते का पाँच और छः होता है उसके लिए परफेक्ट है। अगर आपको इससे बड़ा साइज़ बनाना है तो आप कुछ मत कीजिए, जस्ट इसमें मैंने 3.25 mm की नीडल्स ली हैं और आप जो है अपनी नीडल्स को 3.75 mm की कर दीजिए। मतलब कि इसकी जो है आ, जो सिलाई का नंबर है वो बढ़ा दीजिए। उससे क्या होगा कि आप इसको जो है एक नंबर हमारा दो नंबर, एक से दो नंबर का हमारा जो है इसका साइज़ बढ़ जाएगा। और इसे छोटा बनाना हो तो आगे हमने जो आठ बार फंदे जो बढ़ाने, फंदे बढ़ाने वाला जो आठ बार फंदे बढ़ाए हैं तो आप उसको एक जो है बढ़ाने में एक जो है उसका स्टेप कम कर दीजिए, सात कर दीजिए या छः कर दीजिए, तो उस हिसाब से आप इसको बना सकते हैं। तो ये हमारी जो है बूटी बनके तैयार है। हमारा जो ये एक्स्ट्रा ऊन है इसको हम यहाँ से थोड़ा सा लंबा करके इसको काट देंगे। तो ये होगी हमारी बूटी तैयार। ये है वो बूटी जो पहनी हुई है और ये जो हमने अभी बनाई।